हाल ही में हमने ये देखा है कि जब से france के रिलेशंस खराब हुए हैं यूएसए और australia के साथ, इंडिया और france लगातार ऑलमोस्ट हर दूसरे दिन अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि हम कसम खाते हैं कि इंडो पैसिफिक में दोनों देश मिलकर काम करेंगे। और रिसेंटली भारत के प्राइम मिनिस्टर ने भी यहाँ पर यह ट्वीट करी है कि इन्होंने कुछ ही घंटों पहले बात करी france के प्रेसिडेंट इमानुएल मैक्रों से और यहाँ पर डिस्कस किया गया अफगानिस्तान का इशू और साथ ही साथ इंडो पैसिफिक में जो भी हो रहा है ये बातें भी यहाँ पर डिस्कस करी गई। अब यहाँ पे माना यह जा रहा है कि france और इंडिया बहुत ही जल्द लॉन्च कर देंगे प्रोजेक्ट 75 अल्फा और इस प्रोजेक्ट 75 अल्फा के अंडर भारत खर्चने वाला है एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए। भारत की रिसेंट हिस्ट्री का सबसे महंगा प्रोजेक्ट है ये। 17 बिलियन डॉलर्स में हम बनाएंगे यहाँ पर छह न्यूक्लियर पावर्ड submarine. और france की ईगो देखिए रिसेंटली इतनी हर्ट हुई है australia के रिजेक्शन के बाद कि अब ये लोग चाहते हैं कि दुनिया की सबसे बेहतरीन न्यूक्लियर पावर्ड submarine ये बनाए भारत के साथ। तो एक बार france और इंडिया प्रोजेक्ट 75 अल्फा पे एक ऑफिशियल डिक्लेरेशन दे दें तो ये मैं कहूंगा france और इंडिया के रिलेशंस के लिए अब तक की सबसे बड़ी जीत होगी।